हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video में हम yono sbi Me UPI ID change करना सीखेंगे। गाइज अगर आप जानना चाहते हैं कि yono sbi Me UPI ID kaise change kare या फिर yono sbi का UPI ID kaise change kare, तो गाइज आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो गाइज yono sbi Me UPI ID change करने के लिए सबसे पहले आपको yono sbi का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। yono sbi का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन, तो यहाँ पर आपको लॉगिन में क्लिक कर लेना है। लॉगिन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको एम पिन डालकर इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो लेना है। yono sbi में लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा योनो पे, तो यहाँ पर आपको योनो पे में क्लिक कर देना है। योनो पे में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको UPI ID change करने के लिए यहाँ पर आपको भीम यूपीआई में क्लिक कर देना है। भीम यूपीआई में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है मैनेज, तो गाइज यहाँ पर आपको मैनेज में क्लिक कर देना है। तो गाइज जैसे आप मैनेज में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज अभी आपका जो UPI ID है वह यहाँ पर आपको शो होंगे। तो गाइज अगर आप इस UPI ID को चेंज करना चाहते हैं, इस UPI ID को हटाकर आप दूसरा कोई UPI ID रखना चाहते हैं, तो वह आप कैसे करेंगे, इसके लिए आपको सबसे पहले एक और नया UPI ID जो है क्रिएट करना होगा। तो इसके लिए यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है क्रिएट न्यू का। तो गाइज यहाँ पर आपको क्रिएट न्यू में क्लिक कर लेना है। क्रिएट न्यू में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है क्रिएट योर आईडी। तो गाइज अब आप नया UPI ID क्या रखना चाहते हैं वह यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। और गाइज यहाँ पर आपको सजेस्टेड UPI ID में भी यहाँ पर आपको तीन चार UPI ID मिल जाएंगे। तो गाइज अगर आप सजेस्टेड UPI ID में से कोई UPI ID रखना चाहते हैं तो वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। और अगर आप सजेस्टेड UPI ID में से कोई UPI ID रखना नहीं चाहते हैं तो यहाँ पर आपको अपने मन से कोई भी UPI ID यहाँ पर आपको सेट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर हम एक UPI ID डाल लेते हैं। UPI ID डालने के बाद यहाँ पर आपका एक चेक का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको इस चेक के ऑप्शन में क्लिक कर देना है।
जैसे आप चेक के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपका लिखा आ गया this UPI ID is available, यानी कि ये जो यूपीआई आईडी है ये अवेलेबल है, इस यूपीआई आईडी को आप ले सकते हैं। तो यूपीआई आईडी डालने के बाद यहाँ पर आपका एक प्राइमरी अकाउंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। तो गाइज अब आप अपना यूपीआई आईडी के लिए कौन सा अकाउंट प्राइमरी रखना चाहते हैं उससे यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। प्राइमरी अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है नेक्स्ट का। तो गाइज यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर लेना है। जिसे आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेगा और जैसे यहाँ पर आपका प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा यहाँ पर आपका जो नया यूपीआई आईडी है वह सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी आ गया congratulation successfully created new UPI ID. तो गाइज यहाँ पर आपका न्यू यूपीआई आईडी क्रिएट हो चुका है। अब आपको इससे यहाँ पर जो क्रॉस का निशान है इससे आपको टच कर लेना है। टच करने के बाद आप इस स्क्रीन में आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर दोबारा मैनेज में क्लिक कर लेना है। और मैनेज में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा व्यू ऑल यूपीआई आईडी। तो गाइस यहाँ पर आपको व्यू ऑल यूपीआई आईडी में क्लिक कर लेना है। जैसे आप व्यू ऑल यूपीआई आईडी में क्लिक कीजिएगा आपको यहाँ पर दो यूपीआई आईडी शो होंगे, या फिर अगर आपका पहले से दो से ज़्यादा यूपीआई आईडी बना हुआ था तो यहाँ पर आपको और भी ज़्यादा यूपीआई आईडी शो होंगे। तो गाइस यहाँ पर आप जिस यूपीआई आईडी को प्राइमरी रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो नया यूपीआई आईडी बनाए हैं, अगर आप चाहते हैं कि वही नया यूपीआई आईडी आपका रहे तो उससे यहाँ पर आपको प्राइमरी सिलेक्ट कर लेना है। और प्राइमरी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह का एक पॉपअप मैसेज शो होगा, यानी कि your primary UPI ID updated successfully, यानी कि यहाँ पर आपका primary UPI ID successfully update हो चुका है। अब आपको यहाँ पर ओके में क्लिक कर देना है। ओके में क्लिक करने के बाद अगर आप पुराना यूपीआई आईडी को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका एक ही यूपीआई आईडी रहे, तो यहाँ पर आपको जो आपका पुराना यूपीआई आईडी है उसके साइड में यहाँ पर आपको एक बिन का सिंबल मिलेगा। अगर आप इस पुराने यूपीआई आईडी को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इस बिन के सिंबल में क्लिक कर लेना है। जैसे आप बिन के सिंबल में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज अगर आप इस यूपीआई आईडी को, इस पुराने यूपीआई आईडी को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कंफर्म में क्लिक कर लेना है। जैसे आप कंफर्म में क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपका हुआ जो पुराना यूपीआई आईडी था वह डिलीट हो जाएगा और अभी आप जो नया यूपीआई आईडी बनाए हैं वह नया यूपीआई आईडी अभी आपका सेट हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से yono sbi Me UPI ID को चेंज कर सकते हैं। तो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।